हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel SSC academy. SSC academy में आपका स्वागत है। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। हम आपके लिए रोज़ रोज़ साइंस के महत्वपूर्ण क्वेश्चन लाते हैं जो आपके आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो खास करके आपका ITI polytechnic, BPSC TRE three इसके लिए महत्वपूर्ण है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर एक आपका है, बोल रहा निम्नलिखित निम्नलिखित में से किसकी प्रत्यास्थता सर्वाधिक है। तो निम्नलिखित में से किसकी प्रत्यास्थता सर्वाधिक है, इसके लिए आपको देखिए ऑप्शन क्या दिया हो। Option number A rubber, option number B aluminium, option number C steel और इन सब की बराबर है। तो इस सवाल का आंसर क्या होगा, स्टील। स्टील की प्रत्यास्थता क्या होती है, सर्वाधिक होती है। स्टील की प्रत्यास्थता क्या होती है, सर्वाधिक होती है। ठीक है, अब प्रत्यास्थता क्या होता है, प्रत्यास्थता किसी पदार्थ का वह गुण होता है जब उस पर हम कोई बल लगाते हैं, जैसे ही बल हटाते हैं वह अपने रूप में आ जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, प्रत्यास्था गुण बोलते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का आंसर है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर दो देखिए। क्वेश्चन नंबर दो क्या है, अस्थाई चुंबक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त धातु है। अस्थाई चुंबक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त धातु है। अस्थाई चुंबक किसका बनाया जाता है, अस्थाई चुंबक बनाने के लिए देखिए तांबा, लोहा, इस्पात और कोबाल्ट। तो अस्थाई चुंबक किसका बनाया जाता है, इस्पात का बनाया जाता है। ठीक है, आपको कमेंट में बताना है कि अस्थाई चुंबक किसका बनाया जाता है। ठीक है, इस्पात की बात करते हैं तो इस्पात के लिए थोड़ा सा बता दें, इस्पात क्या होता है। इस्पात या क्या होता है, यह एक मिश्र धातु है जो लोहा में, लोहा जो होता है एफ ई, उसमें हम एक परसेंट से जीरो पॉइंट वन परसेंट से जीरो पॉइंट फाइव परसेंट तक क्या मिलाते हैं, कार्बन मिलाते हैं, तब यह क्या बनता है, इस्पात बनता है। क्या बनता है, यह इस्पात बनता है। ठीक है, इस सवाल का आंसर क्या हो गया, इस्पात। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपका देखिए, अगला question number three. Question number three बोलता है द्रव का अनुभार बढ़ने से उसकी सायनता क्या होती है। तो द्रव का अनुभार बढ़ने से उसकी सायनता बढ़ जाती है। क्या होती है, उसकी सायनता बढ़ जाती है। ठीक है, अब आप थोड़ा समझ लिए कि सायनता क्या होता है। सायनता आपका जो होता है वह क्या होता है, जैसे आप क्या करते हैं, सायनता का मतलब होता है कोई भी द्रव जो होता है ये अपने किसी परत के ऊपर क्या करती है, गति का विरोध करती है। इसको हम क्या बोलते हैं, सायनता बोलते हैं। ठीक है, इसको सायनता, जैसे आप समझ लिए थोड़ा सा, जैसे आप एक टेबल पे थोड़ा सा पानी डाल दीजिए तो पानी आसानी से ऐसे करके फिसल जाएगा। जब यही पर इसी पर आप क्या डालिए, तेल डालिए या शहद डालिए तो वह थोड़ा कम शहद है, तो यही क्या होता है, सायनता होता है। ठीक है, बात समझ गए हैं। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन में, ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चार देखिए। क्वेश्चन नंबर चार आपका क्या है वह देखिए, बोलता है श्वेत प्रकाश में देखने पर साबुन के बुलबुले रंगीन दिखाई पड़ते हैं क्योंकि, ठीक है, तो यह क्या होता है, प्रकाश का एक घटना होता है। रंगीन दिखाई देने के लिए प्रकाश का जो घटना होता है वह क्या होता है आपका, प्रकाश का घटना क्या होता है, यह घटना होता है व्यतिकरण। क्या होता है, यह घटना होता है व्यतिकरण, इसके कारण रंगीन बुलबुला दिखता है। ठीक है, श्वेत प्रकाश में देखने पर साबुन का बुलबुला कैसा दिखता है, रंगीन दिखाई देता है। क्या होता है, व्यतिकरण। प्रकीर्णन आप समझते हैं, प्रकीर्णन का मतलब होता है जब प्रकाश किरण के चलती है वायुमंडल में धूल कण होता है उससे क्या होती है, बिछड़ा जाती है, इसको प्रकीर्णन बोलते हैं। वर्ण विक्षेपण क्या होता है, प्रकाश सात रंग में विभक्त हो जाता है, इसको वर्ण विक्षेपण बोलते हैं। ठीक है, तो बात समझ गए। इस सवाल का आंसर क्या होगा, व्यतिकरण होगा। इस सवाल का आंसर क्या हो गया आपका, व्यतिकरण। ठीक है, तो व्यतिकरण क्या होता है, यह एक सिद्धांत है जो आपको बताता है कि प्रकाश की तरंग की प्रकृति कैसी है। ठीक है, आपको पता है कि प्रकाश तरंग की प्रकृति कैसी होती है, यह होता है अनुप्रस्थ तरंग। क्या होता है, अनुप्रस्थ तरंग। कहेगा कि व्यतिकरण के बारे में कौन बताया था, थॉमस यंग। कौन बताए थे, थॉमस यंग बताए थे। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर पाँच आपका क्या है, स्वचालित वाहन में द्रव चालित ब्रेक कार्य करते हैं। स्वचालित वाहन में द्रव चालित ब्रेक क्या करते हैं, कार्य करते हैं। तो यानी कि जो ब्रेक होता है ये किस सिद्धांत पे कार्य करता है, तो यह किस किस सिद्धांत करता है, पास्कल के सिद्धांत पे कार्य करता है। ठीक है, यहाँ पर एक ऑप्शन नंबर ए में है आर्किमिडीज का सिद्धांत, इसको बताते हैं। आर्किमिडीज का क्या सिद्धांत है, यह जब द्रव में किसी द्रव में किसी चीज़ को डुबाया जाता है तो क्या होता है, उसके ऊपर एक बल लगता है। ठीक है, उसके ऊपर यह बल लगता है। ठीक है, और यह जो बल होता है डुबाए गए वस्तु के आयतन के बराबर होता है। ठीक है, तो यह क्या होता है, आर्किमिडीज का सिद्धांत होता है। ठीक है, बात समझ गया आ गया है। बर्नौली का सिद्धांत क्या होता है, बर्नौली का सिद्धांत किसी पाइप में जब बहता है, ठीक है, कोई पाइप में जब कोई लिक्विड बहता है तो बर्नौली के सिद्धांत के अनुसार जब कोई आदर्श द्रव किसी नली में धारा रेखीय प्रवाह में बहता है तो उसके मार्ग में प्रत्येक बिंदु पर एकांक आयतन की कुल ऊर्जा का योग नियत रहता है। क्या होता है, कुल ऊर्जा का योग नियत रहता है, यही बर्नौली प्रमेय। तो देखिए ये स्टेटमेंट आपसे नहीं पूछा जाएगा, स्टेटमेंट पूछा जाएगा जैसे आंधी तूफान में आपका छप्पर छत हिल जाता, छ, क्या छप्पर उड़ जाता है, तो कौन सिद्धांत पे कार्य करता है, बर्नौली सिद्धांत पे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स बोलता है, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है वह देखिए, बोलता है एक लड़की एक झूले पर बैठकर झूल रही है, यदि लड़की एकाएक खड़ी हो जाए तो दोलन काल क्या होगा? ठीक है, तो देखिए झूला जैसे ये आपका क्या है, झूला का डोरी है, यहाँ पर क्या होगा, लड़की बैठी रहेगी, तो लड़की एकाएक क्या हो जाती, खड़ी हो जाती है, तो इसका झूलन का जो दोलन काल होगा वह क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब कैसे कम हो जाएगा इसके लिए आपको याद होना चाहिए। तो ये झूला जो है यह क्या है, एक लोलक है, इसको क्या बोलते हैं, एक लोलक बोलते हैं। अब क्या होता है, लोलक का जो आवर्त काल होता है वह टी बराबर आपको याद होना चाहिए, टी बराबर हम क्या पढ़ते हैं कि टू पाई, ठीक है, टी बराबर क्या पढ़ते हैं, two pi root under L बटा जी पढ़ते हैं, ठीक है। तो देखिए लंबाई क्या होगा, लंबाई का सीधा लंबाई जैसे जैसे घटेगा तो ऐसे ऐसे क्या होगा, इसका आवर्त काल भी घट गया। तो जैसे देखिए यहाँ पर अब आपको समझ जाना चाहिए कि लड़की बैठी हुई थी, लड़की का पूरा वजन कहाँ था, नीचे यहाँ पे झूले पे था, नहीं तो नीचे झूले पे था, तो इसका मतलब यहाँ से इतना दूर लंबाई है, नहीं इस दोलन दोलन का लंबाई क्या है, लोलक का लंबाई इतना दूर है, तो लंबाई बढ़ा। जैसे ही लड़की खड़ा हो जाएगी, लड़की जब क्या हो जाएगी, खड़ा हो जाएगी, देखिए पूरा लड़की पूरा व्यक्ति का जो वजन होता है वह उसके नाभि में होता है, किसमें होता है, नाभि पर होता है। तो नाभि इसका यहाँ से उठ जाएगा, इसका मतलब लंबाई अब इतना ही रह गया, तो क्या हो गया, इसका लंबाई घट जाएगा, तो इसका क्या हो, दोलन काल भी कम हो जाएगा, ठीक है। आशा करते हैं आप समझ गए हैं। चलिए आगे, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोलता है निम्नलिखित में से भारी धातु है, ठीक है, इसमें से सबसे भारी यानी सबसे भारी क्या होगा, जिसका परमाणु संख्या सबसे ज़्यादा होगा वही सबसे भारी होगा। तो परमाणु संख्या तांबा है, यूरेनियम है, एल्युमिनियम है। यूरेनियम क्या होता है, सबसे ज़्यादा होता है, यूरेनियम 98, ठीक है, ऐसा आपने देखा होगा, यूरेनियम 98 होता है, यह किसका सबसे भारी धातु है, ठीक है। यूरेनियम के बारे में थोड़ा सा और बात बता दें कि यूरेनियम क्या करता है, न्यूक्लियर रिएक्टर में यूरेनियम का उपयोग होता है, न्यूक्लियर रिएक्टर में यूरेनियम का उपयोग होता है, ठीक है। और साथ ही ये क्या है, रेडियो सक्रिय पदार्थ है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ बोलता है न्यूक्लियर रिएक्टर में मॉडरेटर का प्रमुख कार्य होता है। देखिए ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, कृपया आप ध्यान से देखा करें, ठीक है। मॉडरेटर, मॉडरेटर क्या करता है, तो मॉडरेटर करता है न्यूट्रॉन की गति को कम करता है। मॉडरेटर क्या करता है, न्यूट्रॉन की गति को कम करता है, ठीक है। आगे आपको बता दें कि अगर आपसे पूछा जाए कि न्यूक्लियर रिएक्टर किसने बनाया था, तो न्यूक्लियर रिएक्टर का निर्माण किसने किया था, फर्मी ने किया था। कौन किया था, फर्मी, शिकागो विश्वविद्यालय में, ठीक है।
अब इस रिएक्टर में और भी पीछे क्वेश्चन आया होगा, रिएक्टर में जो होता है मॉडरेटर के रूप में किसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। अभी मॉडरेटर का काम क्या देख रहे हैं, किसका उपयोग, आप पिछले क्वेश्चन में देखे होंगे कि इसका, इसमें डी टू ओ का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है, डी टू ओ का। कभी कभी ग्रेफाइट का भी उपयोग किया जाता है, ठीक है। न्यूक्लियर रिएक्टर में क्या करते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर की सहायता से हम नाभिकीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलते हैं, ठीक है। समझ गए बात को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोलता है, यदि एक कण का वेग अपने प्रारंभिक मान का एक तिहाई कर दिया जाए तो उसका गतिज ऊर्जा क्या हो जाती है। इसके लिए आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है। गतिज ऊर्जा यानी कि गतिज ऊर्जा को हम के ई से डिनोट करते हैं। के ई बराबर होता है, याद कर लीजिए, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। तो इसने क्या बोला है, इसने वेग, वी का मतलब होता है वेग, वेग को क्या कर दे एक बटा तीन। तब यहाँ पर हम एक बटा तीन रख देंगे भी के जगह पे एक बटा तीन भी, तो इस पूरे आंसर कितना आ जाएगा, लास्ट में आ जाएगा आंसर आ जाएगा एक बटा नौ, ठीक। कितना आ जाएगा आंसर, एक बटा नौ आ जाएगा, ठीक है। इसलिए इस सवाल का आंसर कितना आ गया, ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का आंसर है, एक बटा नौ गुनी हो जाएगी। तो आशा करते हैं आप समझ गए हैं। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस आपका क्या है वह देखिए, बोलता है निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करेगा, ठीक है। देखिए आपका है हाइड्रोजन है, डीजल है, केरोसिन है और कोयला है। तो इसमें ईंधन तो सब है, ठीक है, लेकिन प्रदूषण के मामले में सबसे कम प्रदूषण इसमें से कौन करेगा, हाइड्रोजन करेगा। कौन सा करेगा, हाइड्रोजन करेगा, ठीक है। तो बता दें हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है, हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या बोल रहा है, लाल तप्त कोक पर भाप प्रवाहित करने पर प्राप्त होता है। तो लाल तप्त कोक, कोक पर जब भाप प्रवाहित करते हैं तो क्या प्राप्त होता है, जल गैस प्राप्त होता है। क्या होता है, जल गैस। आपको कमेंट में जल गैस का फॉर्मूला लिख के बताना है। कमेंट में आप लोग जल गैस का फॉर्मूला देखिएगा। चलिए मैं ही बता देता हूँ जल गैस किसको कहते हैं। C O plus, C O plus क्या करते हैं, एच टू जो होता है वह आपको क्या होता है, जल गैस होता है। क्या होता है, जल gas. C O plus H two क्या होता है आपका, जल गैस होता है, ठीक है। तो समझ गए हैं। चलिए आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह आपका जो दिख रहा है, क्वेश्चन नंबर बारह क्या दिख रहा है, बोलता है जब इस्पात को सुर्ख लाल गर्म किया जाता है एवं धीरे धीरे क्या किया जाता है, धीरे धीरे ठंडा किया जाता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अनिलन। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अनिलन कहा जाता है, ठीक है। धीरे धीरे इस प्रक्रिया क्या करते हैं, जब इस्पात को सुर्ख लाल कर, करके ठंडा करते हैं, इसको कहते हैं अनिलन, ठीक है, हो गया। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए अगला क्वेश्चन नंबर क्या है, क्वेश्चन नंबर तेरह। दोस्तों यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्त में भी शेयर कीजिए। ऐसे ही आपके सामने ऐसे ही रोज़ रोज़ ऐसा वीडियो मिलते रहता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह पढ़ते हैं, बोलता है कौन सा उर्वरक तनु सल्फ्यूरिक एसिड के साथ अमोनिया गैस संसाधित करने से तैयार किया जाता है, ठीक है। तो तनु सल्फ्यूरिक अम्ल एसिड के साथ अमोनिया गैस संसाधित करें तो कौन सा उर्वरक बनेगा, यह बनेगा अमोनियम सल्फेट। क्या बनेगा? अमोनियम सल्फेट बनेगा। क्या बनेगा? Ammonium sulphate. चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह बोलता है जब सोडियम फ्लोरीन से अभिक्रिया करता है तो होता है, ठीक है। तो जब सोडियम फ्लोरीन से अभिक्रिया करता है तो क्या करता है, इस तरह से बना हुआ यौगिक गलित अवस्था में विद्युत का सुचालक होता है, आप याद कर लीजिए, ठीक है। सोडियम और फ्लोरीन का भी क्या करेगा, तो ऐसा यौगिक जो होगा गला हुआ, ठीक है, गलित अवस्था में क्या होगा, ये विद्युत के सुचालक होंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर क्या है, अगला क्वेश्चन, अरे अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह बोलता है ध्रुवण होता है। क्या होता है? ध्रुवण होता है। देखिए अनुप्रस्थ तरंग है, अनुदैर्ध्य तरंग है, दोनों है। तो ध्रुवण कभी भी हमेशा किस में होता है? अनुप्रस्थ तरंग में होता है, ठीक है। तो अनुप्रस्थ तरंग के उदाहरण में आप जानते हैं प्रकाश कैसा अनुप्रस्थ तरंग है और ध्वनि कैसा है, अनुदैर्ध्य तरंग है, ठीक है। तो बात समझ गए हैं, कहीं कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, ठीक है। यदि आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम है आप कमेंट कीजिए, आपके कमेंट का जवाब दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पंद्रह नंबर हो गया है, चलिए सोलह नंबर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह बोल रहा है कि रेल की पटरियों के नीचे चौड़े लकड़ी का स्लीपर्स लगाया जाता है, पट्टा या स्लीपर्स, यानी कि रेल की पटरी के नीचे जो लकड़ी लगाया जाता है, आजकल तो लकड़ी नहीं लगाया जाता, उसके नीचे सीमेंट का लगाया जाता है, ठीक है, पोल जैसा। वह क्यों लगाया जाता है? कि क्या करता है, यह गाड़ी द्वारा दबाव उत्पन्न दबाव को कम करने के लिए लगाया जाता है, ठीक है। गाड़ी जो प्रेस दबाव बनाएगा उसको कम करने के लिए लगाया जाता है। सीधा सीधा आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए।
बोलता है एक उड़ते हुए चक्के की प्रति सेकंड घूर्णन किससे मापी जाती है? ठीक है, तो देखते हैं option number A barometer. Barometer से क्या मापते हैं? वायु दाब। एनीमोमीटर, एनीमोमीटर से क्या मापते हैं? गैस का दाब। हाइग्रोमीटर से क्या मापते हैं? हाइग्रोमीटर से क्या मापते हैं? आ, क्या बोलते हैं इसको? आर्द्रता मापते हैं। हाइग्रोमीटर से क्या मापते हैं? आर्द्रता मापते हैं। तो बच गया कौन? स्ट्रेबोस्कोप। स्ट्रेबोस्कोप से हम क्या मापेंगे? तो उड़ते हुए चक्के की प्रति सेकंड घूर्णी। इस सवाल का आंसर क्या होगा? स्ट्रोबोस्कोप हो गया। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह क्या है कि निम्नलिखित में से किसके लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है? ठीक है, तो केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है, या क्या है? भूमिगत जल का ऊपर उठना। ठीक है, इसका आंसर क्या है? भूमिगत जल का ऊपर उठना। देखिए, स्याही सोखना केशिकत्व का कारण है, सूती कपड़े पानी की बूंद यह भी केशिकत्व का कारण है, पौधे की जड़ों से इसके पत्ते यह भी केशिकत्व का कारण। लेकिन भूमिगत जल यानी भूमिगत जल का मतलब क्या है? मिट्टी जब खोदते हैं उसके अंदर क्या होता है? पानी, यह ऊपर उठ रहा है तो केशिकत्व से भी उठेगा, लेकिन बारिश उरिश आएगा तो उसमें भी जल जाएगा तो भूमिगत जल का स्तर उठेगा। इसलिए केशिकत्व कारण है, लेकिन एकमात्र कारण नहीं है। तो क्या होगा? भूमिगत जल। बाकी स्याही सोखना यह भी केशिकत्व का कारण है, सूती कपड़े पर पानी के बूंद फैलना यह भी केशिकत्व, पौधे की जड़ों से इसमें पत्तों तक पानी पहुंचना यह भी केशिकत्व के कारण होता है। ठीक है, केशिकत्व क्या होता है? केश नली में क्या करता है, जब हम किसी द्रव में केश नली डालते हैं तो केश नली में द्रव का ऊपर चढ़ना या नीचे गिरना गिरना यह जो घटना होती है यह क्या होता है? केशिकत्व की घटना होती है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका क्या है? देखिए क्या है, छोटे रंगीन टुकड़ों से बनने वाले आश्चर्यजनक आकारों को देखने के लिए, छोटे रंगीन टुकड़ों से बनने वाले आश्चर्यजनक आकारों को देखने के लिए जो यंत्र होता है वह क्या होता है? देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ तो इसका आंसर क्या होता है? कैलिडोस्कोप। क्या होता है इसका आंसर? कैलिडोस्कोप। ठीक है, माइक्रोस्कोप क्या होता है? तो यह आपको पता है, यह छोटी छोटी वस्तुओं को देखने के लिए, यानी हिंदी में इसको सूक्ष्मदर्शी बोलते हैं। ठीक है, इपीडियोस्कोप क्या होता है? इपीडियोस्कोप का जो जैसे आजकल तो नहीं, जैसे सिनेमा घरों में देखते हैं पर्दे पर चलाया जाता है, तो वह जो यंत्र होता है पर्दे पर वस्तु चित्र को दिखाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इपीडियोस्कोप का किया जाता है। ठीक है, तो इस सवाल का आंसर क्या हुआ? कैलिडोस्कोप इसका आंसर हुआ। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस देखिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीस क्या है वह देखिए, बोलता है दूध की शुद्धता का मापन। तो दूध की शुद्धता किससे मापते हैं? दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से मापते हैं। ठीक है, दूध में आपको शुद्धता बोलते हैं, दूध से संबंधित लगभग कुछ भी चीज़ होता है उसमें लैक्टोमीटर। जैसे आपको बोलते हैं दूध में कौन सा कार्बोहाइड्रेट है, दूध में लैक्टोज है। ठीक है, दूध से जब हम दही बनता है तो उसमें कौन सा एसिड होता है? लैक्टिक एसिड होता है, ठीक है, बात समझ गए। लैक्टिक एसिड के कारण आपके घुटनों जैसे दौड़ते उड़ते दौड़ के आते हैं तो मांसपेशियों में दर्द करता है, वो लैक्टिक एसिड बनने के कारण बनता है, ठीक है। अब इसके ऑप्शन क्या है? हाइड्रोमीटर। तो हाइड्रोमीटर से क्या मापते हैं? आपेक्षिक घनत्व मापते हैं। मैनोमीटर से गैस का दाब मापते हैं। मैनोमीटर से क्या मापते हैं? गैस का दाब मापते हैं, ठीक है। फैदोमीटर से क्या मापते हैं? तो फैदोमीटर से समुद्र की गहराई मापते हैं, ठीक है, समझ गए हैं। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलिए। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी वन नंबर क्या दिख रहा है? बोल रहा है कि नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल डी टू ओ का प्रयोग किस रूप में किया जाता है। देखिए पीछे भी यह क्वेश्चन आया था डी टू और दोबारा रिपीट हो रहा है, ठीक है, तो रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। तो डी टू ओ किसका काम करता है? तो डी टू ओ मंदक का काम करता है, ठीक है। इसका काम क्या होता है? डी टू ओ मंदक यानी न्यूट्रॉन की गति को क्या करता है? या कम करता है, ठीक है। न्यूट्रॉन की गति को क्या करता है? कम करता है। आगे बात समझ में, ठीक है। चलिए, अगर आपको कभी-कभी देखिए बोल जैसे नियंत्रक बोलता है, नियंत्रक क्या होता है? कभी-कभी क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि परमाणु रिएक्टर में नियंत्रक छड़ किसका बना होता है? तो नियंत्रक छड़ क्या होता है? कैडमियम का बना होता है और बोरोन का बना होता है, यह नियंत्रक छड़, ठीक है, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर जो आपका है ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू क्या बोलता है? एक मानव शरीर में अनैच्छिक मांसपेशियां होती है, ठीक है। तो आपके बॉडी में जो क्या होता है, कुछ क्रियाएं होती है दो टाइप, एक होता है आपकी इच्छा से, एक आपकी इच्छा से नहीं। जैसे आपका हाथ है, पैर है, जैसे हाथ को हिलाना होगा तो आप जब कहिएगा तब हिलेगा, नहीं पैर को जब हिलाना होगा जब कहिएगा तब हिलेगा, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना, आपकी पलक देखिए आपकी इच्छा नहीं, आप देखते रहते पलक अपने आप झपक जाता है। फिर देखिए दूसरा क्या होता है, और भी जैसे छींकना, छींकना क्या होता है, आपका उस पर कंट्रोल नहीं है, आप छींकना नहीं भी चाहेंगे तभी छींक आ जाएगा, ठीक है, तो अनैच्छिक क्रिया होगा। तो वैसे ही आपके बॉडी में अनैच्छिक क्रिया के लिए जो मांसपेशियां होती है, तो देखिए लिम्ब, लिम्ब का मतलब पैर होता है, दिमाग, ठीक है, दिमाग में भी जो क्या होता है, यहाँ मांसपेशियां, दिमाग वाला बात नहीं होता। दिल, दिल किसका बना होता है, हार्ट आपका मांसपेशी का बना होता है, वो किसका होता है, अनैच्छिक क्रिया का होता है, यानी कि दिल का धड़कना आपके कंट्रोल में नहीं है। जबान का मतलब जीभ, जीभ देखिए आप ऊपर नीचे इधर उधर कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन दिल का धड़कना आपके कंट्रोल में नहीं है, इसलिए अनैच्छिक क्रिया किसमें होता है, दिल में होगा, हार्ट में होता है, ठीक है। आपको कमेंट में बताना है कि ह्यूमन हार्ट में कितने चैम्बर होते हैं, ठीक है, ह्यूमन हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं, समझ गए हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन नंबर एक twenty three, question number twenty three क्या है, एक ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। देखिए ट्रांसफार्मर का प्रयोग आपको देखिए क्लास में पढ़ाया गया, ध्यान दीजिए। ट्रांसफार्मर का जब प्रयोग होता है वह वोल्टेज, किसमें, वोल्टेज को मान कम करने में या घटाने बढ़ाने में किया जाता है, ठीक है। ट्रांसफार्मर क्या होता है, दो टाइप का होता है, एक होता है स्टेप अप, एक होता है आपका स्टेप अप ट्रांसफार्मर और एक होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ठीक है। स्टेप अप होगा तो इसमें वोल्टेज को बढ़ाया जाएगा, स्टेप डाउन होगा तो इसमें वोल्टेज को घटाया जाएगा, ठीक है। अब कभी कभी पूछेगा ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो ट्रांसफार्मर विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर किसमें कार्य करता है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर कार्य करता है। और ये भी बता दें ट्रांसफार्मर हमेशा एसी वोल्टेज के लिए काम करता है, डीसी में ये काम नहीं करता है, एसी के लिए काम करता है, ठीक है, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या है, वोल्टेज सप्लाई पर तीन भी वोल्टेज सप्लाई पर तीन समांतर से जुड़ी हुई कौन सा परिमाण समान होगा। देखिए समांतर क्रम में जुड़ा हुआ, ठीक है, समांतर क्रम में जुड़ा हुआ है तो समांतर क्रम में जोड़ने के लिए हम क्या करते हैं, ऐसे ऐसे, ठीक है, तो तीन को ऐसे जोड़ दिए, ऐसे ऐसे करके हम जोड़ दिए हैं। देखिए अगर भी वोल्टेज यहाँ से जाएगा तो तीनों में भी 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 होगा, ठीक है, यानी क्या होगा, आ, क्या बोलता है समान, प्रत्येक शाखा पर वोल्टेज क्या होगा, इसका समान होगा, प्रत्येक शाखा पर क्या होगा, वोल्टेज समान होगा। यही जब श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तब क्या होता है, उसका धारा समान होता है, ठीक है, उसका धारा समान होता है। इस सवाल का आंसर क्या हो गया, डी नंबर हो गया। आपको बताना है कि V बराबर क्या होता है, फॉर्मूला V बराबर, आपको फॉर्मूला लिख के दिखाना है, ठीक है, कमेंट में आप लोग लिखिएगा। यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को ज़रूर से ज़रूर क्या करें, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसे ही आपको वीडियो मिलता रहे जो आपकी परीक्षा में क्या होगा, मदद करने में साबित होगा, ठीक है। और आप बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा पूरा पूरा नोटिफिकेशन पाने के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर जो पच्चीस है वह देखिए, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है शोषण विधि। शोषण विधि में रेफ्रिजरेंट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो शोषण विधि में प्रयोग होने वाला जो रेफ्रिजरेंट है वह क्या है आपका, अमोनिया, वह क्या है, अमोनिया, ठीक है। शोषण विधि में क्या होता है, अमोनिया का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। देखिए फ्रीऑन, फ्रीऑन क्या है, एक रेफ्रिजरेंट है जो कि क्या होता है, रेफ्रिजरेटर में उपयोग किया जाता है फ्रीऑन, ठीक है। क्या देखते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग क्या कहाँ कहाँ किया जाता है, तो ये आग बुझाने में किया जाता है। सी ओ टू क्या होता है, सी ओ टू आग बुझाने में इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये आपका 25 क्वेश्चन पूरा हुआ। तो आपसे अनुरोध है कृपया आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, have a nice day, bye bye, have a nice day, okay.